हेलो फ्रेंड्स, मैं अभी Blue poppy resort Auli में हूँ और मैं आपको पूरी प्रॉपर्टी का एक ओवरव्यू दिखाना चाहूँगा कि किस तरह के हमारे rooms हैं, कि कैसा हम खाना सर्व करते हैं। अभी आप देखिए पूरा इतना खूबसूरत व्यू है। इस तरह का व्यू आपको यहाँ हर कमरे से मिलता है और मैं आपको अभी एक एक रूम में लेके चलता हूँ। हमारे पास टोटल तीन तरह के रूम है। सबसे पहला ये हमारा सबसे छोटा रूम है जो दो लोगों के लिए सूटेबल है। हमने हर एक कमरे का नाम फूल के नाम पे दिया हुआ है अलग अलग। तो आप आएंगे देखेंगे ये पूरी तरह से वुड से बना हुआ है। ये जैसे ये कोरिडालिस एक फूल का नाम था, ये हेमकुंड में खींचे हुए हमने फोटो। ये आपकी बेडिंग हो गई, केटल है और कपड़े वगैरह टांगने के लिए ये हमने हैंगर बनाया है और ये बाथरूम है और बिल्कुल क्लीन मिलेगा आपको। और सबसे मज़ेदार बात, आप जैसे यहाँ लेटे हुए हैं और लेट के जब आपका मुंह इधर होगा सामने, यहाँ लेट के, तो आपको ऐसा नज़ारा दिखेगा बेड से। तो ये आपको हर कमरे से आपको व्यू मिलेगा ही मिलेगा, बगैर व्यू का हमने कोई रूम नहीं बनाया। तो बाकी मैं आपको फिर अब अगला रूम लेके चलता हूँ। अभी दूसरी तरह का हमारा रूम है, ये Triple occupancy रूम है। एक चीज़ मैंने बतानी थी, ये हमारे हर एक रूम के सामने ना हमने ऐसे बाथरूम स्लीपर्स भी दी हुई हैं, तो आपको लाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये दो रूम ऐसे जुड़े हुए हैं साइड साइड में। इस रूम में कंस्ट्रक्शन वैसे ही है, सारे वुड में, और एक एक्स्ट्रा बेड वहाँ लगा हुआ है आपके लिए। और व्यू वैसा ही है जैसे यहाँ से अगर आप लेट के देखेंगे सामने तो वही आपको सामने नज़र आएंगे, वही हाथी घोड़ा पालकी वैली ऑफ फ्लावर्स का एरिया, ये आपका पूरा व्यू रहता है इसमें। तो ये आपका Triple occupancy रूम हो गया। हर एक रूम में ऐसे हमने मिरर भी लगाए हुए हैं और केटल भी मिलेगी आपको। और ये आपका Triple occupancy रूम का टॉयलेट हो गया। बस। ये तीसरी तरह का जो हमारा रूम है, ये Family room है। इसमें बेसिकली बेस कैपेसिटी हमारे चार लोगों की है। जैसे एक डबल बेड यहाँ नीचे लगा हुआ है, एक डबल बेड हमने ऊपर लगाया हुआ है इस तरीके से। और ये दो तीन तरह के हैं हमारे ना। ऊपर भी एक डबल बेड है और वहाँ से भी बड़ा अच्छा व्यू मिलता है आगे। आप बेड से लेट के व्यू देख सकते हैं। इसमें एक्चुअली हमने दो तरह के दो बाथरूम दिए हुए हैं क्योंकि लोग ज़्यादा हैं, तो एक ये प्रॉपर बाथरूम है इसमें, और इधर दूसरी तरफ, हाँ दूसरी तरफ आपका ये एक केवल नहाने के लिए अलग से दिया हुआ है।
अभी तीस Family room की एक और वैरायटी है हमारे पास, थोड़ा सा फ़र्क है। ये भी इसमें भी एक डबल बेड नीचे है और दूसरा आप अगर ऐसे ऊपर जाते हैं ना तो ऊपर आके आपको एक डबल बेड यहाँ है और एक सिंगल बेड इधर भी है। आप देखिए इस पे ना मैं लेट के दिखाता हूँ। जब आप ऐसे लेटते हैं ना, सबसे आगे आके ऐसे तो सामने ये व्यू दिखता है, तो बस मज़ा ही आ जाता है। बिल्कुल वहाँ तक दिख रहा है मुझे, अब एक हेलीकॉप्टर दिख रहा उधर। आप देखिए ऐसे लेट के बहुत अच्छा व्यू आता है यहाँ से। ये आप जैसे इस रूम में भी आप जैसे बेड पे लेटेंगे तो इधर आपको देखिए नंदा देवी का व्यू है और इधर हाथी घोड़ा पालकी और इधर आपका ये हाथी घोड़ा पालकी ऐसे है। इस तरह के व्यू आपको सब जगह मिलेंगे। अभी जो हमारे रास्ते हैं इसी तरह से हैं, आप देखिए, और रास्ते में फूल हैं, पौधे हैं इस तरह से, और आपको चारों तरफ पीक्स नज़र आ रही हैं। आप समर्स में भी आएंगे तो भी आपको ऐसा मज़ा आएगा। अभी मैं आपको अपना restaurant दिखाता हूँ। ये आप आ जाइए अंदर। ये देखिए, ये भी प्योरली हमारा वुड में ही बना हुआ है ऐसे, और हम लोग नॉर्मली बुफे ही सर्व करते हैं। ब्रेकफास्ट और डिनर आपका इंक्लूडेड रहता है एंड हम केवल वेजिटेरियन फूड देते हैं। We don't serve even egg. आपको यहाँ आएंगे तो अंडा भी नहीं मिलेगा। हाँ, वैसे फूड हमारा बहुत ही अच्छा होता है, क्वालिटी बहुत ही अच्छी होती है। हम अपना गेहूं भी यहीं पीसते हैं, हमारा राशन बहुत हाई क्वालिटी का होता है। और आप चाहो तो व्यू देखिए कितना बढ़िया व्यू है। अभी मैं आपको restaurant के बाहर के कुछ सीन दिखाता हूँ। ये कई लोग तो यहाँ बैठ के खाते हैं, बड़ा मज़ा आता है। ये देखिए, और यहाँ से इतना ही खूबसूरत व्यू है, नंदा देवी है, बेतार तोली है, इस तरह की बहुत खूबसूरत पीक्स है यहाँ पे। और यहाँ से बद्रीनाथ जी केवल दो घंटे की दूरी पर है। आप चार धाम में भी यहाँ पे आ सकते हैं, यहाँ पे रुकिए, सेम डे बद्रीनाथ जी जाइए और आ जाइए। जो औली है इसको केवल बर्फ़ के साथ मत जोड़िए, ये पूरे साल आप आ सकते हैं। Thank you so much.